अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले देखिए मैंने dori loops जो है वो निकाल के रखी हुई है, बिल्कुल बारीक नहीं है, थोड़ी सी थिक है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मेरे पास फैब्रिक के कुछ पीसेस हैं, इनको मैंने कट करके रखा हुआ है। इनकी लंबाई और चौड़ाई दोनों ही यहाँ पे मेरे पास ढाई इंच है। इसके बाद यहाँ पे देखें व्यूअर्स, मेरे पास हार्ड पेपर है, इसको मैंने कट करके रखा हुआ है। इसकी लंबाई यहाँ पे मेरे पास डेढ़ और जबकि चौड़ाई जो है वो यहाँ पे मेरे पास ढाई इंच है। यहाँ पे देखें इस तरीके से मैंने इसको डबल करके और कटिंग करके रखा हुआ है। बुकरम का एक पीस है मेरे पास, इसकी चौड़ाई यहाँ पे साढ़े तीन इंच है। लंबाई आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से लेनी है। स्लीव बना रही हैं तो स्लीव की चौड़ाई के हिसाब से, पाँचा बना रही हैं तो पाँचे की चौड़ाई के हिसाब से हम लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से कटवर्क को हम रखेंगे। नीचे की तरफ जो है वो मैं तकरीबन हाफ इंच पे जो है वो मैंने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। उसके ऊपर इस तरीके से हम रखेंगे अपने कटवर्क को, इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ भी जो है वो मैंने ड्रॉ दो कटवर्क जो है बना के रखे हुए हैं, वो सिर्फ मैं चेक कर रही थी। तो नीचे वाला जो कटवर्क है वही बनाने, ठीक है, ऊपर वाले नहीं बनाने। तो यहाँ पे इस तरीके से जो एक्स्ट्रा था इसको हमने कट कर लिया है। कट करने के बाद यहाँ पे इसकी जो गोलाई है इसको भी हम इस तरीके से कट करते जाएंगे। कट करने के बाद इसको हम अपने फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे देखें व्यूवर्स, मेरे पास पेपर का एक पीस है, इसकी जो चौड़ाई है वो यहाँ पे तकरीबन मेरे पास दो इंच है और लंबाई वैसे ही आपने अपने हिसाब से लेनी है, डिज़ाइन के हिसाब से। तो यहाँ पे देखें स्केल की जो चौड़ाई है मेरे पास वो एक इंच है। तो यहाँ पे जो है पहले मैं एक एक इंच के मार्जिन पे लाइन को ड्रॉ करूँगी। एक इंच के मार्जिन पे ड्रॉ करने के बाद इसके दरमियान में तकरीबन हाफ हाफ इंच पे भी जो है वो हमने इसको लाइन लगा लेनी है इस तरीके से, आपकी मर्ज़ी है। यहाँ पे मैंने पहले एक इंच पे लगाई है, उसके बाद फिर बीच बीच पे जो है वो इस तरीके से मैंने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। दूसरी साइड पे भी बिल्कुल इस तरीके से पहले हम एक एक इंच पे इसको लाइन लगाएंगे, उसके बाद फिर इसको दरमियान में हाफ हाफ इंच पे भी इसको लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे बॉक्सेस बन के जो है वो हमारे पास आ जाएंगे। इन बॉक्सेस के ऊपर इस तरीके से मैं तिल्ला डोरी से डिज़ाइनिंग करूँगी। तो यहाँ पे दो कलर की जो है वो तिल्ला डोरी मैं यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है हम अपना एक कलर ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो डल गोल्डन है वो वाला कलर ले लिया है और लेने के बाद जिस तरीके से हमने लाइन को ड्रॉ किया हुआ है बिल्कुल उसी तरीके से इसके ऊपर हम रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, बिल्कुल इस तरीके से हम अपने पूरी डोरी को इसके ऊपर अटैच कर लिया है। अब हम अपने सेकंड कलर लेंगे और वो लेने के बाद इसके ऊपर इस तरीके से लाइन के ऊपर रखेंगे और रखने के बाद इसके ऊपर भी अच्छे से सिलाई लगा लेंगे और अपने पूरे बॉक्सेस को कंप्लीट कर लेंगे।
तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, इस तरीके से अपने पूरी पट्टी को मैंने रेडी करके रख लिया है। अब इसके बाद यहाँ पे जो हमने पैटर्न कट किया था बुकरम के ऊपर, इसको मैंने पेस्ट कर लिया है फैब्रिक के ऊपर। नीचे की तरफ हम एक्स्ट्रा फैब्रिक रखेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक रखने के बाद बिल्कुल किनारे पर रख के इसको हमने सिलाई लगा लेनी है बुकरम के साथ साथ। पूरे कपड़े के ऊपर इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर लेंगे। तकरीबन हमने हाफ इंच का जो है वो मार्जिन छोड़ना है। हाफ इंच का मार्जिन छोड़ने के बाद बाकी का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट करेंगे और फिर यहाँ पे देखें गुलाई में हल्के हल्के कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद यहाँ पे हम इसको इस तरीके से सीधा करेंगे। कोई भी नोकीली चीज़ आपने ले लेनी है और उसकी हेल्प से यहाँ पे जो हमारे कॉर्नर्स बन रहे हैं इनको अच्छे से हमने सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद हम इसके ऊपर आयरन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, इस तरीके से मैंने इसको पलट लिया था। उसके बाद इसको अच्छे से आयरन किया था। नीचे की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था इसको नीचे की तरफ फोल्ड करके यहाँ पे भी अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था इसको हम इस तरीके से स्ट्रेट सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखें जो हमारा बॉक्सेस वाला हिस्सा हमने बनाया था इसको हम रखेंगे और रखने के बाद अच्छे से पिन अप कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें व्यूअर्स, इसको अच्छे से मैंने पिन अप कर लिया है। पिन अप करने के बाद बिल्कुल किनारे पर रख के जो है हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखिए व्यूअर्स, मेरे पास बुकरम का एक पीस है, इसको मैंने पेस्ट किया हुआ है फैब्रिक के ऊपर। इस तरीके से डबल करके हमने इसको कट कर लेना है और ऊपर की तरफ भी जो है वो हमने सिलाई का मार्जिन छोड़ना है। इसको इस तरीके से हम नीचे की तरफ रखेंगे और रखने के बाद बिल्कुल स्ट्रेट जो है वो सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे देखें इस तरीके से व्यूअर्स ऊपर की तरफ पलट के आ जाएगा। तो यहाँ पे भी हम इसको रखेंगे स्ट्रेट करके और बिल्कुल स्ट्रेट इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है बिल्कुल किनारे पर रख के। तो यहाँ पे व्यूअर्स मैंने आपको जो डोरी लूप दिखाई थी इसको मैंने ढाई ढाई इंच के पीसेस में कट कर लिया है। कट करने के बाद इसको इस तरीके से हम डबल करेंगे और डबल करने के बाद इसको सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद व्यूअर्स यहाँ पे देखें हमने अपना जो है वो ट्रायंगल लेना है। ये जो फैब्रिक हमने लिया था इस तरीके से मैंने इसका ट्रायंगल बना लिया था। अब यहाँ पे जो है हम अपनी डोरी लूप को रखेंगे यहाँ पे देखें इस तरीके से, ठीक है। हमारी नोक जो है वो ऊपर की तरफ निकली हुई नज़र आएगी। जो हमारा ट्रायंगल बना हुआ है इसकी नोक जो है वो ऊपर की तरफ आएगी और थोड़ा सा नीचे जो है वो हमारा dori loops वाला हिस्सा आएगा। और इस तरीके से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद जो है वो हम इसको सिलाई लगा लेंगे। बाकी का जो हमारा फैब्रिक है और dori loops हैं इनको भी इसी तरीके से हम रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे।
अब यहाँ पे देखें व्यूवर्स, इस तरीके से मैंने सारे जो है वो अपने डोरी लूप वाले हिस्से तैयार करके रख लिए थे। अब यहाँ पे जो हमने आगे की तरफ पट्टी अटैच की थी इसकी दूसरी तरफ बिल्कुल किनारे पे रख के हम सिलाई लगाते जाएंगे और नीचे की तरफ हम अपने ये डोरी लूप जो ट्रायंगल वाला जो डिज़ाइन है इनको रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे और पूरी पट्टी को उसी तरीके से हम कंप्लीट करेंगे। पट्टी को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ जो हमारा एक्स्ट्रा पेपर है इसको हम अच्छे से रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें व्यूवर्स, मैंने अच्छे से जो है पेपर को रिमूव कर लिया है। अब यहाँ पे हमारा डिज़ाइन अल्हम्दुलिल्लाह बन के तैयार है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल का विज़िट करके देख लें। अगर आपको चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।